हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो, एक नए laptop के साथ। आज हम लेके आए हैं HP Pavilion Plus E W zero one one six T U. जी हाँ, इस कॉन्फ़िगरेशन में कलर में दो मॉडल्स आते हैं, E W zero one one six T U और E W zero one one five T U. दोनों मॉडल बिल्कुल सेम है, सिर्फ और सिर्फ कलर का डिफरेंस है। आज जो हमारे पास laptop है वो है नेचुरल सिल्वर कलर में 116 और जो 115 आता है वो आता है मूनलाइट ब्लू में। आज हम इस laptop की unboxing करेंगे, वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा, कहीं मत जाइएगा। इस laptop का बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाएंगे। ये laptop हमें मिला है दिल्ली के अंदर करोल बाग में, ओमेन प्लेग्राउंड है HP वर्ल्ड, वहां से हमें ये laptop मिला है। अनबॉक्स होने के बाद ये कंपनी के पास वापस चला जाएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये और बता दूं दोस्त, जो हमारे साथ नए जुड़े हैं, जितने भी दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं और जिन्होंने अभी तक हमारा Laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। आगे भी हम ऐसी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है। Laptop में जो अडेप्टर है वो 65 वॉट का टाइप सी अडेप्टर है, फास्ट चार्जिंग करता है, काफी पावर कोड मिलेगी आपको और एक मैनुअल मिलेगा। ये है हमारा laptop pavilion plus, बहुत ही lightweight है। जितने भी HP ने अभी pavilion प्लस लॉन्च किए हैं, जिसकी हम वीडियो पहले भी अपलोड कर चुके हैं, 1082 कहीं या 0153 या E Y seven eight nine A U, ये उसी सीरीज के अंदर pavilion प्लस laptop है। अगर आप लुक की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट लुक आपको सेम ही मिलेगी। फुल मेटल चेसिस के अंदर pavilion प्लस laptop आपको मिलता है। टॉप है या बॉटम, बॉटम का है, हम पूरा प-, प-, का मेटल चेसिस में आएगा। यहाँ आपका वेंटिलेशन ग्रिप आप देखेंगे, रबड़ ग्रिप, स्लीकनेस देखेंगे काफी स्लीक है। अप्रोक्सीमेटली 1.4 केजी का laptop pavilion प्लस आपको इसमें मिलता है। अब देखते हैं वेट रेशियो कैसा है इसका, एक हाथ से ओपन होता है या नहीं होता। दोस्तों एक हाथ से ओपन थोड़ा सा मुश्किल है, पीछे से आपको पकड़ना पड़ेगा, नहीं तो नीचे गिर जाएगा। एक हाथ से laptop हमारा ओपन नहीं हुआ है। दोस्तों इसके हम आपको पोर्ट्स दिखाते हैं। बिल्ड क्वालिटी की तो आप बात मत करिए, बिल्ड क्वालिटी हम पहले भी कई बार दिखा चुके हैं। बहुत बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी HP अपने pavilion प्लस laptop के अंदर देता है। तो चलिए दोस्तों पोर्ट्स देखते हैं, फिर laptop की कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे। लेफ्ट साइड में अगर हम देखते हैं तो laptop के सबसे पहला जो पोर्ट आपको मिलता है वो है USB type A 10 Gbps signalling rate के साथ। सेकंड आपको मिलेगा HDMI 2.1 आपके प्रोजेक्टर और एलईडी टीवी कनेक्ट करने के लिए। फिर आपको दो मिलते हैं टाइप सी, जो पहला टाइप सी है वो आपको 10 जीबीपीएस सिग्नलिंग रेट के साथ मिलेगा और दूसरा जो टाइप सी वो थंडरबोल्ट पोर्ट आपको मिलता है 40 जीबीपीएस सिग्नलिंग रेट के साथ। अगर हम laptop के राइट साइड में देखेंगे तो आपको सिर्फ दो पोर्ट देखने को मिलते हैं। एक पोर्ट आपका है हेडफोन माइक के लिए 3.5 mm का ऑडियो जैक। सेकंड आपको मिलता है एक USB type A 5 Gbps signalling rate के साथ। तो चलिए दोस्तों laptop की कॉन्फ़िगरेशन अगर देखेंगे तो सीपीयू आपको मिलता है 13 generation Intel i5 1335U processor है। बेस स्पीड 1.3 गीगाहर्ट्ज है, टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आता है, बूस्ट अप होकर 4.6 गीगाहर्ट्ज तक जाएगा। कोर्स की बात करेंगे तो 10 कोर्स मिलेंगे आपको, लॉजिकल प्रोसेसर आपको मिलेंगे 12। मैं आपको बता दूं जो 12 कोर है इसमें सिर्फ 2 परफॉर्मेंस कोर है और 8 एफिशिएंट कोर है।
जो आपका 5.4.6 आपका मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो सिर्फ टू कोर्स के लिए है। एट कोर्स के लिए जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो है 3.4 गीगाहर्ट्ज। बहुत कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि जितने भी intel के प्रोसेसर आते हैं मोस्टली उनमें परफॉर्मेंस स्कोर बहुत कम होता है। अगर आप इसको AMD के प्रोसेसर से कंपेयर करेंगे तो AMD में जितने भी कोर्स आते हैं वो सारे परफॉर्मेंस स्कोर होते हैं। अगर आप इसकी, इसमें कोर टू हैं, आपके टेन कोर हैं, लेकिन AMD के फोर कोर्स से भी ये स्लो आपका काउंट होता है। इसकी L3 cache की बात करेंगे तो 12 MB L3 cache आपको मिलती है। मेमोरी 16 जीबी की LPDDR5 आपको इसमें रैम मिलती है 5200 मेगाहर्ट्ज की। इसमें रैम इंसुलेटेड है या चिप लगी हुई है उसमें, वो हम आपको laptop का ओपन करके दिखाएंगे। डिस्क सैमसंग की आपको जेन 4 की SSD मिलती है 512 जीबी की, जिसकी कैपेसिटी आपको 477 जीबी की मिलती है। GPU Intel Iris Xe graphics है, अपनी कोई भी मेमोरी नहीं होती है intel के अंदर ग्राफिक्स की डेडिकेटेड, इसे शेयर करता है 7.9 जीबी। तो दोस्तों अगर हम कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे तो एक बहुत बेहतरीन कॉन्फ़िगरेशन आपको इसमें मिलती है। और जो वॉइस अभी आप सुन रहे थे कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते समय, हमने इसी laptop के माइक से टेस्ट करी थी। तो दोस्तों माइक इस जो laptop में लगे हुए हैं उस पर कंपनी कहती है नॉइस रिडक्शन के साथ है, टेम्पल नॉइस रिडक्शन के साथ आते हैं। इसीलिए हम माइक टेस्ट कर रहे हैं कि बैकग्राउंड का म्यूजिक जो अभी चल रहा है इसके साथ में ही उसको ये कितना रिकॉर्ड करता है और हमारी वॉइस को ये कितना रिकॉर्ड करता है। तो हमने रिकॉर्ड कर लिया है। अब दोस्तों देखते हैं कि बैकग्राउंड म्यूजिक कितना हमारा इसमें आपको सुनाई देता है, कितना नहीं, कितना इसने नॉइस रिड्यूस किया है। माइक इस जो laptop में लगे हुए हैं उस पे कंपनी कहती है नॉइस रिडक्शन के साथ है, टेम्पल नॉइस रिडक्शन के साथ आते हैं। इसीलिए हम माइक टेस्ट कर रहे हैं कि बैकग्राउंड का म्यूजिक जो अभी चल रहा है इसके साथ में ही। तो दोस्तों आपने सुना, सुना क्या? बैकग्राउंड म्यूजिक तो आपको सुना ही नहीं दिया हमारे रिकॉर्डिंग में। यही हम टेस्ट करना चाहते थे कि ये हमारे टेस्ट में पास होता है या नहीं होता, लेकिन ये laptop टेम्पल नॉइस रिडक्शन में बिल्कुल क्लियर है। आप अगर मीटिंग कर रहे हैं तो आप बेझिझक होकर आराम से कर सकते हैं। जो भी आपके आसपास म्यूजिक होगा, बैकग्राउंड म्यूजिक, वो सामने नहीं जाएगा। अगर हम स्क्रीन की बात करें, इसमें आपको मिलती है 14 इंचेस की WUXGA। जी हाँ, 1920 बाई 1200 रेजोल्यूशन के साथ IPS display है, micro-edge है, anti-glare है, 300 nits के साथ है और 45% NTSC के साथ आपको इसका डिस्प्ले मिलेगा। अगर आप कैमरे की बात करते हैं, HP Wide Vision 5 megapixel IR camera मिलता है इसमें टेम्पल नॉइस रिडक्शन के साथ, और इसमें आपको मिलेगा integrated dual array digital microphones, जिसमें, जिसका माइक हमने अभी आपको टेम्पल नॉइस रिडक्शन टेस्ट करके दिखाया है। अगर हम बात करेंगे कीबोर्ड की, तो आपको इसमें Full-size backlit keyboard मिलता है soft grey कलर के साथ। तो चलिए दोस्तों laptop का बैक पैनल ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है कि जैसे आपको दिखाई दे रहा है कि एक फैन लगा हुआ है और एक आपका ब्लैंक है।
ऐसा इसलिए कि जो 1082 laptop pavilion plus का HP ने लॉन्च किया था, वो एच प्रोसेसर के साथ था तो वो डुअल फ़ैन के साथ आता है। अच्छा बॉडी उसकी वही है, उसी बॉडी में बाकी pavilion प्लस के laptop भी कंपनी ने लॉन्च करे हैं। अब ये एक डमी लगा रखा है, यहाँ पे फ़ैन नहीं लगा हुआ है। एक फ़ैन लगा हुआ है जो कनेक्टेड है प्रोसेसर के साथ, और <clears throat> processor के साथ में आप देखेंगे तो चार आपको एक चिप दिखाई दे रही है, वो है इसमें रैम। सोलह जीबी की जो रैम है वो इंसुलेटेड है। यहाँ आप देखेंगे SSD है आपकी 512 जीबी सैमसंग जो हमने देखी थी, इसको आप रिमूव करके वन टीबी तक अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन और कोई हमें स्लॉट इसमें नहीं दिखाई देता जिसको आप एक्स्ट्रा एक SSD लगा सके। यहाँ बैटरी आपको मिल जाएगी, थ्री सेल की बैटरी है 51 वर्क आवर्स के साथ। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया pavilion plus H P E W zero one one six T U. जैसा कि हमने आपको शुरू में बताया था, दो मॉडल आते हैं, दोनों में कलर का डिफरेंस है, उसके अलावा सब कुछ सेम है। हमारे पास नेचुरल सिल्वर सामने रखा हुआ है 116 में और 115 में आता है मूनलाइट ब्लू। देखिए जैसे हमने स्पेक्स देखा, सोलह जीबी की रैम देखी हमें, पांच सौ बारह GB S S D I five thirteen generation. देखिए इसके अंदर जो आपको जो सबसे ज्यादा बेनिफिट होता है, एल्युमिनियम, पूरी एल्युमिनियम बॉडी में आपको pavilion प्लस laptop मिलता है। आपका वेट है 1.38 केजी। हमने स्क्रीन पे देखी फुल एच डी IPS आपको anti-glare डिस्प्ले मिलता है। अगर आप सर्च कर रहे हैं आई फाइव के अंदर और आपका बजट अगर 70 की रेंज में है तो आपके लिए ये laptop परफेक्ट है। lightweight है, 14 इंचेस में आपको अलग से बैग कैरी करने की जरूरत नहीं है, अलग से बैकपैक आप जो बैग कैरी करते हैं आप उसमें भी इसको रख सकते हैं। इसका जो इसका चार्जर है आपने देखा 65 वॉट का है, टाइप सी। अगर हम उसको देखेंगे तो ये 50% तक चार्ज कर देता है 45 मिनट्स में। जी हाँ, 45 मिनट्स में आपको ये 50% तक laptop को चार्ज कर देगा। जो हमें इस laptop में थोड़ी सी कमी दिखाई दी वो हमें दिखाई दी इसकी स्क्रीन में। देखिए pavilion प्लस था, आप एटलीस्ट इसमें S R G B hundred percent दे सकते थे। आज की डेट में इस प्राइसिंग रेंज में hundred percent S R G B mostly market में आपको मिल जाता है। अगर इसमें हमें hundred percent S R G B मिलती स्क्रीन में तो मैं ये कहता कि ये laptop बिल्कुल ही परफेक्ट है। वैसे कोई कमी नहीं है इस laptop में, लेकिन एक थोड़ा सा इस प्राइस रेंज में, क्योंकि मार्केट में ये आपको seventy two seventy five thousand के आसपास मिलेगा, इस प्राइस रेंज के अंदर आप डिजर्व करते हैं कि आपको hundred percent S R G B मिले। HP इसके साथ आपको वन ईयर की ऑन साइट वारंटी देता है। अगर आप अपग्रेड कराना चाहें तो आप अपग्रेड करा सकते हैं, टू ईयर एक्सटेंड कर सकते हैं, और अगर आपने एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन यानी laptop टूट फूट गया तो वो भी करना चाहे तो आप वो भी कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप वारंटी एक्सटेंड करें हमेशा उसी ब्रांड से करें जिस ब्रांड का आप laptop ले रहे हैं। थर्ड पार्टी बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो आपको बाद में प्रॉब्लम काफी होने वाली है। अगर आपने ये laptop परचेज करना है तो जहां से हमें ये laptop मिला है अनबॉक्स करने के लिए आप वहां पे जरूर कॉल कर सकते हैं। हमने नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं और नीचे लाइन में भी आपको मिल जाएगा। बाकी दिल्ली के अंदर और भी कुछ HP वर्ल्ड है जिनको हमने शॉर्टलिस्ट किया था, जिनके नंबर्स हमने मेंशन कर रखे हैं, आप कॉल करके रेट पता कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा, और आप हमें हमारे साथ नए जुड़े हो, अभी तक हमने हमारा चैनल laptop Master सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे आगे आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।